डियर स्टूडेंट्स, मैं doctor Jyotsna Kulshreshtha, associate professor S N K P government college Neem ka Thana. ये वीडियो मैंने आपके लिए B.Com स्टूडेंट्स के लिए बनाया है और आपके दो पेपर हैं। पहला पेपर है इकोनॉमिक एनवायरनमेंट इन राजस्थान और दूसरा पेपर है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। और ये पहला फाइनेंशियल मैनेजमेंट का प्रथम चैप्टर जो वित्तीय प्रबंध का इतना परिचय से संबंधित है। वित्तीय प्रबंध क्या होता है? जिस प्रकार एक शरीर को चलाने के लिए रक्त की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार वित्तीय प्रबंध की आवश्यकता किसी भी व्यवसाय के लिए होती है। जैसे कि व्यवसाय में वित्त धन की आवश्यकता होती है, तो धन के बिना कोई भी व्यवसाय चल नहीं सकता। तो प्रत्येक व्यवसायिक क्रिया को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से वित्त की आवश्यकता होती है। उत्पादन, वितरण, क्रय, विक्रय इत्यादि सभी क्षेत्र में वित्त की आवश्यकता होती है। परंतु वित्त को प्रबंध करके किसी भी व्यवसाय के जो अंतिम उद्देश्य है, अधिकतम लाभ कमाना, उसे प्राप्त किया जा सकता है। और इसके लिए दो परिभाषाएँ दी गई हैं। पहली परिभाषा जे एल मैसी ने दी है। वित्तीय प्रबंध एक व्यवसाय की वह संचालनात्मक प्रक्रिया है जो कुशल संचालनों के लिए आवश्यक वित्त को प्राप्त करने तथा उसका प्रभावशाली ढंग से उपयोग करने के लिए उत्तरदायी होता है। जे एफ ब्रैडले के शब्दों में वित्तीय प्रबंध व्यवसायिक प्रबंध का वह क्षेत्र है जिसका संबंध पूंजी के विवेकपूर्ण उपयोग एवं पूंजी साधनों के सतर्क चयन से है, ताकि व्यय करने वाली संस्थाएँ अपने उद्देश्यों की प्राप्ति की ओर बढ़ सके। तो वित्तीय प्रबंध का मतलब ये होता है कि वित्त का प्रबंध व्यवसाय में किस प्रकार से किया जाए जिससे कि वित्त को अधिक से अधिक लाभ कैसे कमाया जाए। इसके बाद आता है वित्तीय प्रबंध की विशेषताएँ। इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट उच्च प्रबंध के द्वारा निर्णय लेने में सहायता प्रदान करता है कि जो उच्च प्रबंधकीय हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, वो किस प्रकार से वित्त को का प्रयोग करके अधिक से अधिक लाभ कमा सके। दूसरा आता है समन्वय का आधार। समन्वय कैसे कोऑर्डिनेशन कर सकें, क्योंकि किसी भी व्यवसाय में अलग-अलग विभाग होते हैं, उनमें आपस में समन्वय होना बहुत ही आवश्यक होता है। तीसरा आता है केंद्रीय प्रकृति, क्योंकि सेंट्रलाइज है, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा निर्णय ले लिया गया उन्हीं के अनुसार कार्य किया जाता है। कार्य मूल्यांकन का मापदंड कि जो भी कार्य किए जा रहे हैं उनका मूल्यांकन करने का आधार भी वित्तीय प्रबंध है। यदि लाभ अधिक होगा तो हम ये कह सकते हैं कि कार्य भली प्रकार से किया जा रहा है। विश्लेषणात्मक एवं वृहद स्वरूप, ये एक एनालिटिकल होता है कि हम कैसे अपने लाभ को अधिकतम करें, और इसका स्वरूप भी बहुत बड़ा होता है, क्योंकि किसी भी व्यवसाय को संपूर्ण रूप से लाभ कमाना हो तो वो वित्तीय प्रबंध का प्रयोग करता है। ये सतत प्रशासनिक प्रक्रिया है, क्योंकि इसमें लगातार कार्य किया जाता है और व्यावसायिक प्रबंध का एक महत्वपूर्ण अंग है। इसके बाद आता है कि गोल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, जो फाइन वित्तीय प्रबंध है उसके लक्ष्य क्या हैं। इसमें रिटायरमेंट प्लानिंग, रिटायरमेंट कैसे किया के लिए आप अपनी प्लानिंग करें, मंथली एक्सपेंसेस आपको कितने करने हैं उसके लिए आप अपना प्लानिंग करें, अदर एक्सपेंसेस आपकी संचय क्या करना है, कितने क्षेत्र में करना है, इमरजेंसी एक्सपेंसेस क्या होंगे उसके बारे में आप अपना लक्ष्य का निर्धारण कर सकें। इसके बाद आता है वित्तीय प्रबंध के प्रमुख उद्देश्य। वित्तीय प्रबंध के दो उद्देश्य हैं, लाभ को अधिकतम करना और शेयर धारक का धन अधिकतम करना। परंपरागत तरीके से जो परंपरागत अवधारणा है उसमें लाभ को अधिकतम करना ही इसका प्रमुख उद्देश्य होता है, परंतु आचुन आधुनिक विचारक वित्तीय प्रबंधक के उद्देश्य को ये इस रूप में भी कहते हैं कि जो शेयर धारक हैं, जो बोर्ड जिन्होंने पूंजी अपनी विनियोजित की है, उनको उनका भी लाभ अधिकतम होना चाहिए। इस विषय पर भी वो जोर देते हैं।
आधुनिक विचारक का ये मत है कि शेयर धारकों की संपत्ति में भी वृद्धि होनी चाहिए। इसके बाद आता है वित्तीय प्रबंध के कार्य। वित्तीय प्रबंध के कार्य दो वर्गों में बांटे गए हैं, एक तो प्रशासकीय कार्य और दूसरे हैं निर्णयात्मक कार्य, सॉरी नैतिक कार्य। प्रशासकीय कार्य वह कार्य होते हैं जो कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा अर्थ प्रबंधन, विनियोग और लाभांश के लिए लिए जाते हैं, जिसके अंतर्गत बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इसके कार्य का निर्धारण करते हैं और इसमें कई सारे कार्य सम्मिलित हैं। उच्च प्रबंध का परामर्श देना, पूंजी की उत्पादकता में वृद्धि के लिए प्रयास करना कि प्रोडक्टिविटी ऑफ कैपिटल को कैसे बढ़ाया जाए, और जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, जहाँ पर हम पूंजी लगा रहे हैं वहाँ पर अधिकतम लाभ प्राप्त हो रहा है या नहीं हो रहा है, कैश किस प्रकार से आए और किस प्रकार से व्यय किया जाए। ना तो कैश इतना रहना चाहिए कि उससे बेकार पड़ा रहे और उससे कोई लाभ नहीं हो, और ना ही इतना होना चाहिए कि हमारे पास कैश की कमी रहे। इनकम जो हमारे रिसोर्सेज हैं उनका भी प्रबंधन किया जाए, इन्वेस्टमेंट पर निर्णय लिया जाए, फाइनेंशियल नेगोशिएशन जो भी वित्तीय समझौते हैं उन पर ध्यान दिया जाए, अर्थ प्रबंधन का निर्णय लिया जाए, वित्तीय नियोजन किया जाए कि रिसोर्सेज को कहाँ से एकत्र करना है और वित्तीय पूर्वानुमान लगाया जाए कि कहाँ पर पैसे को खर्च करना है। इसके बाद आता है आता है कि नैतिक कार्य क्या होते हैं। विभिन्न प्रलेखों को सुरक्षित रखना, उधार का प्रबंध करना, रोकड़ प्रवाहों की व्यवस्था करना और विभिन्न वित्तीय विवरणों को तैयार करना, अभिलेख, रिकॉर्ड कीपिंग, ये इसके प्रमुख कार्य हैं। इसके बाद आते हैं महत्व। जो वित्तीय प्रबंध का महत्व है, हस्बैंड एंड डेकोर की राय में विभिन्न आर्थिक एवं व्यावसायिक गतिविधियों का को एक सूत्र में बांधने के लिए वित्तीय आवश्यकता होती है। इसी कारण वित्तीय प्रबंध व्यवसाय प्रबंध का एक प्रमुख अंग बन गया है। जी एफ ब्रैडले का तर्क है कि वित्तीय प्रबंध व्यावसायिक प्रबंध का वह क्षेत्र है जिसका संबंध पूंजी का सम्यक प्रयोग एवं पूंजी के साधनों के सतर्कतापूर्ण चयन से है, ताकि व्यवसाय से इसके उद्देश्यों की पूर्ति की दशा में निर्देशित किया जा सके। ये इस वित्तीय प्रबंध व्यवसाय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसका महत्व कृषि के क्षेत्र में, वित्तीय संस्थाओं के लिए महत्वपूर्ण है, पूंजी निवेशक और अंशधारियों के लिए महत्व है, क्योंकि जब पूंजी निवेशक अंशधारी किसी भी व्यवसाय में पूंजी निवेश करते हैं तो वो ये ध्यान रखते हैं कि उसकी बैलेंस शीट किस प्रकार की है। प्रबंधकों के लिए महत्वपूर्ण है, कर्मचारियों के लिए महत्वपूर्ण है और अन्य कई सारे महत्व वित्तीय प्रबंध के हैं। तो ये जो वित्तीय प्रबंध की है, वह सबसे अधिक महत्वपूर्ण है और किसी भी व्यवसाय के लिए इसके बिना कोई भी स्थान नहीं है। धन्यवाद।